हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब नमस्कार, मास्ट स्ट्रोक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके साथ हूँ मैं रोबिका लियाकत कहते हैं खादी और खाकी जिसके साथ हो जाए उसका कोई कुछ नहीं बिगार सकता ये सच एक बार फिर सामने आ गया है यूपी के हिस्ट्री शीटर विकास दूबे के केस में जितना बड़ा अपरादी वो खुद है उतने ही जिम्मेदार वो नेता और पुलिस वाले हैं जो इतने सालों से उसे बचाते रहे नेकिन उम्मीद है कि अब खाकी और खादी का वो नेकसस जल्द बेनकाब होगा इस मामले को लेकर मुख्य मंत्री योगी अधितिनात ने आज एक बड़ी बैठक की बैठक में DGP Additional Chief Secretary whom ADG Law and Order सब शामिल हुए विकास दूबे को पकड़ने के लिए मुख्यालय से अधिकारी कानपूर भेजे जाएंगे और वो अधिकारी तब तक मुख्यालय नहीं लोटेंगे जब तक विकास दूबे पकड़ा नहीं जाता अब तक अलग अलग पार्टी के नेताओं के साथ विकास दूबे की बहुत तस्वीरे सामने आ चुकी है लेकिन आज हम आपको विकास दूबे का वो इंट्रिव्यू दिखाएंगे जिसमें वो खुद अपने राजनितिक आका का नाम ले रहा है वो नेताओं का भी नाम ले रहा है जो हमेशा उसे पुलिस के चंगुल से बचाते रहे और उसका यही राजनितिक कनेक्शन आज भी उसकी मदद कर रहा है वरणा क्या वज़ा है कि जिसके पीछे पूरी यूपी की पुलिस पड़ी हो वो आठ पुलिस वालों को मारने के 90 घंटे बाद भी फरार है कभी खबर आती है कि वो नेपाल भाग गया तो कभी उसके चंगल में छिपे होने की बात सामने आती है लेकिन वो कहा है किसी को नहीं पता विकास दूबे के एक क्रिमिनल रेकॉर्ड और पुलिटिकल कनेक्शन की कडिया जोडती हुई मास्टर स्टोक की कवर स्टोरी अब आपके सामने जन्मानस में एक मेरी छवी है कि विकास दूबे गरीबों के मसीज़ा है जन्मानस मेरे दर्वाजे से कोई फर्यादी खाली न जाए और दर्वाजे के अंदर कोई पुलिस वाला घुस न पाए ये है खुद को गरीबों का मसीज़ा बताने वाले हिस्ट्री शीटर विकास दूबे का फलसपर फिल्मी अंदाज में पहले छोटा गैंग बनाया फिर बड़ा बदमाश बना टॉन गिरी चलने लगी तो नेतागिरी का चसका लगा और जब नेताओं का साथ मिलने लगा तो सारी दुनिया ठाए ठाए तो जिसे एक DSP समेत आठ पुलिस वालों को गोलियों से भून दिया जिसके सामने हथ्यारों से लेस यूपी पुलिस कुछ नहीं करपाई वो विकास दुबे अभी पुलिस को थेंडा दिखा कर पराद पिछले 90 घंटे से यूपी पुलिस की 40 ती में विकास दुबे की तलाश में भटक रही है लखिमपुर खीरी से लेकर बहराईच तक के भारत नेपाल बॉर्डर पर विकास दुबे के पोस्टर लगाए जा रहे है हर गाड़ी की तलाशी ली जा रही है कानपुर उन्नाव के टोल प्लाजा पर पुलिस वाले हाथ में विकास दुबे की तस्वीर लेकर लोगों से पूछताच कर रहे है सिर्फ तीन दिन में विकास दुबे के सिर पर इनाम पांच गुना बढ़कर धाईलाख हो गया है इसलिए एहम है क्योंकि बिना किसी की सरपरस्ती के एक गैंग्स्टर में इतनी हिम्मत नहीं आ सकती कि वो आठ वर्दी बालों को मौत के खाट उतार दे और अगर विकास दुबे में ये हिम्मत आई तो ये रातों रात नहीं हुआ इसका इतिहास पुराना है ये बात 14 साल पुरानी है उस वक्त क्राइम की दुनिया में विकास दुबे अपनी पहचान बना चुका था उस पर कई हत्याओं के आरोप लग चुके थे कानपुर और आजपास के इलाकों में उसके नाम से लोग कामते थे लेकिन आपने सुना कि किस तरहें वो खुद चुनाव की तैयारी की बात कर रहा था जरूर आप ये जानना चाहते होंगे कि तब इस क्रिमिनल को चुनाव लड़ाने वाला हाई कमान कौन था तो अब उसका पूरा बयान सुनी इस हंसी को देखें और समझ जाएं कि विकास दुबे जैसे लोग कैसे और क्यों पूरे सिस्टम को अपने ठेंगे पर रखते हैं 2006 में बहन जी यानि मायवती की पार्टी से चुनाव लड़ने की तैयारी करने का दावा करने वाला विकास दुबे 2001 में बीजेपी नेता संतोष शुकला की हत्या से चर्शा में आ चुका था आरोप है कि उसने ठाने में घुज कर संतोष शुकला को मारा लेकिन किसी ने भी विकास के खिलाफ गवाही नहीं दी और वो छूट गया विकास दुबे का राजनेतिक कनेक्शन नब्बे के दर्शक में बीएसपी नेता हरी किशन श्रिवास्तव के साथ शुरू हुआ उस वक्त उसका एक बुलेट गैंग हुआ करता था क्योंकि वो और उसके साथ ही राइफल लेकर बुलेट पर चला करते थे उनकी ये छवी और नाम के आगे दुबे लगा हुना कई नेताओं को अपने फाइदे में दिखा कानपूर का ऐसा कोई बड़ा निता नहीं इसके साथ विकास दुबे का कोई कनेक्शन न रहा किसी के साथ उसकी दोस्ती थी तो किसी के साथ उसकी दुश्मनी इलाके के गैर ब्रामन नेताओं ने विकास दुबे को पाला पोसा और बदले में उसने आसपास के इलाके के ब्रामन भोटरों का जुगार किया और इसी के दम पर वो आगे बढ़ता रहा ब्राह्मन बोटों पर पकड़ और बाहुबली छवी के साथ विकास दुबे ने राजनीति का शौटकट सीख लिया था जस पार्टी की सरकार हो उसी का जंडा बुलंग करना है इसलिए वो कभी BSP, कभी SP, तो कभी BJP के नेताओं के साथ नजर आने लगा ये तमाम तस्वीरें उसके राजनीतिक रसूप को मजबूट करती गए ये वीडियो तीन साल पुराना है एक हत्या की साजश में पुलिस की गिरफ्त में आए विकास ने तब खुल कर कुछ नहिताओं का नाम लिया और बताया कि कैसे वो लोग उसे बचाने में लगे हैं अभिजीत सांगा और भगवती सागर बीजेपी के विधायक है इस वीडियो के सामने आने के बाद दोनों ही विकास दुबे से किसी भी तरह के रिष्टे की बाद से साफ इंकार कर रहे हैं विकास दुबे के साफ मेरा कोई संबन नहीं था ना कोई करेक्शन था मैंने कभी भी आज तक किसी से भी उसके संबन में कभी भी कोई सिपारस नहीं किये विकास दुबे का जो ये बयान आज मैंने आपके चैनल में सुबह देखा मैं बहुत आहत हुआ हूँ ये अपराधिक तत्त जो हम लोगों का नाम ले रहे हैं निश्चित रूप से विधिक कारवाई में करने जा रहा हूँ अब इन तस्वीरों को देखिए इसी साल फरवरी में समाजवादी पार्टी के एक नेता रजय वाजपे के घर पर हुई बर्थडे पार्टी में विकास दुबे ने जम कर डांस किया इस तस्वीर में उसके बगल में बीजेपी युवा मोर्चा के क्षेत्री अध्यक्ष विकास दुबे खड़े हैं और एक दूसरी तस्वीर में वो कमेडियन अन्नु अवस्थी के साथ बैठा हुआ दिख रहा है प्रोग्राम सुरू होए कि कुछ देर बाद एक्जेक्ट टाइम नहीं पता है योगी आदितनाथ के सीम बनने के बाद से विकास दुबे बीजेपी में घुसने का मौका ढून रहा था कई बीजेपी नेता उसकी पैरवी भी कर रहे थे पर बात नहीं बने इसलिए खबरों के मताबिक वो एक बार फिर बीजेपी के संपर्क में था हालाँ कि अब हर पार्टी खुद को बचाने के लिए विकास दुबे को अपराधी बताने में लगी है लेकिन सवाल यही है कि अगर पार्टी पुलिस और सरकार की नजर में विकास अपराधी है तो वो कौन है जो उसे भागने में मदद कर रहा है कोई तो था जो विकास दुबे को इतने सालों से बचाता रहा असल में विकास दुबे की पुलिस और राजनीती दोनों में गहरी पैट थी कानपूर के कुछ लोकल थानों में उसका राज चलता था ठानेदार तो बस नाम का होता था जैसे कि चौबे पूर में जहां के ठानेदार विन्य कुमार तिवारी अब फस गये हैं विन्य तिवारी पर बहुत से गंभीर आरोप लग रहे हैं जिनकी जाट चल रही है लेकिन विकास दूबे की मदद करने वाले अकेले विन्य कुमार तिवारी नहीं थे बलकि कई और पुलिस वाले भी विकास के लिए विभीशन बने हुए थे ऐसे ही गद्दार पुलिस वालों ने विकास को पहले ही इस रेड की सूचना दे दी बता दिया कि कितने पुलिस वाले आ रहे हैं नतीजा ये था कि विकास पूरी तैयारी के साथ पुलिस वालों की जान लेने के लिए बैठा हुआ था और हुआ भी यही आठ निर्दोश पुलिस वाले शहीद हो गए हमारी जाच में किवल ठानत रखी नहीं बलकि चवेपुर ठाने के और आसपास के ठानों पे जो भी इस आपरेशन में लोग इन्वाल्ड थे जिनको जानकारी दीगी ऐसे ऐसे पुलिस जाने वाली है तो सभी को हमने जाच के दारे में तखा है और जल्दी ही हम ऐसे विभीशन को चिनित करेंगे अब कहां कोई शक रह जाता है जब उत्तरप्रदेश पुलिस के इतने बड़े अधिकारी खुद कह रहे हूं कि पुलिस डिपार्ट्मेंट में ही कोई विभीशन है जिसने विकास दुबे की मदद की थी लेकिन विकास की मदद करने बाला कोई एक पुलिस वाला नहीं था बलकि कई थे हमारी ये रिपोर्ट गौर से देखते जाए और समझे कि जब पुलिस और अपराद का गठ जोड हो जाता है तो फिर अंजाम यही होता है ये दयाशनकर अगनी हुतरी है विकास दुबे का साथी या नौकर कुछ भी कह लीजिए ये समझ लीजिए कि विकास दुबे ने पुलिस वालों पर फाइरिंग इसी दयाशनकर के नाम से ली गई बंदूग से की थी दयाशनकर पुलिस के गिरफ्ट में है और साफ साफ कह रहा है कि विकास को धाने से फोन आया था कि पुलिस आने वाली है ये तो एक अपराधी की गवाही है अब जरा एक पुलिस वाले की गवाही भी सुननीचे ये हैं कौशलेंद प्रतापसी जो कानपूर के बिढूर थाने के ऐसो हैं उस दिन विकास को पकड़ने गई पुलिस टीम में ये भी अपने साथियों के साथ शामिल थी फिलाल वो घायल है और अस्पताल में भरती हैं वो भी साथ कह रहे हैं कि उन्हीं में से एक पुलिस टीम ऐसी थी जो शांत बैठी थी जिसने गोली ही नहीं चलाई सुन्ये कोशलेंद्र प्रताब जस दूसरी टीम की बात कर रहे हैं वो टीम थी कानपूर के चौबपूर थाने के थाना ध्यक्ष विना तिवारी गहीं विन्यतिवारी नहीं कौशलिंद प्रताप को रेड पर चलने के लिए फोन किया था और उन्हें बुलाया था थानेदार विन्यतिवारी फिलहाल सस्पेंड है क्योंकि उस पर विकास दुबे की मदद करने का आरोप लगा है आरोप है कि चौपेपुर में विन्यतिवारी सिर्फ नाम का थानेदार था असल हुक्म तो विकास दुबे का चलता था रेड से एक दिन पहले विकास दुबे ने विन्यतिवारी पर राइफल तान दी थी पर राइफल तानी गई थी और उनको धमकी दी गई थी लेकिन थाना दक्षिक के द्वारा इस बात को विभाग के उच्चतकारियों को नहीं बताये गया नहीं इस बात का जिक्र उनने थाने के रिकार्ड्स में किया सोची क्या रसूख रहा होगा विकास दुबे का जिसने अपनी ही घर में आए एक थानेदार के उपर राइफल तान दी और वो चुपचाप देखता रहा असल ब पुलिस विकास दुबे से बहुत डरती थी और इसकी वजह थी 2001 का संतोश शुकला हत्यकार दिवार पर टंगी के तस्वीर बीजेपी के नेता स्वर्गिय संतोश शुकला की है बात है अक्टुबर 2001 की यूपी में बीजेपी की सरकार थी संतोश शुकला राज्यमंत्री थे लेकिन विकास दुबे ने थाने के अंदर उनकी हत्या कर दी और किसी पुलिस वाले के हिम्मत नहीं हुई उनका खलाफ गवाही देने की उस समय नगर पंचायत के चेर्मेन ललन बाचपी थे ललन बाचपी की आवास पर जाके विकास दुबे ने अपने सात्य सहिए हमला करने के प्रयाश है। ललन बाचपे का टेलीफ़न भहिया के पास आया और उन्होंने बताया कि भहिया इसी इसी गटना और यह मुझे घेरे हुए तो भहिया ने कहा कि तुम अपने घर में रहो मैं आ रहा हूं भहिया यहां से जो आवास से निकले और सीधे चववे पर थाने पहुंचे सोची इतने भारी भरकम पुलिस फोर्स के होते हुए विकास ने एक राज्यमंत्री को गोलियों से भून दिया पुलिस वानों समेट कई सारे चश्मदीत थे लेकिन किसी ने गवाही नहीं थी संतो शुकला के भाई मनोश शुकला जिन ललन वाजपई की बात कर रहे हैं उनसे भी हमने बात की ललन वाजपई विकास दुबे को पिछले 30 सालों से जानते हैं उन्होंने उसे चात्र से अपराधी और फिर अपराधी से डौन बनते हुए देखा है स्वजणों के भी सात मिल करके इसने पूर में भी अपराध किये बहुत कमाईव में तो इसके मन में इसके डिने में अपराध प्रिवेश कर गया वही से और इसने जब जुना भावा की हत्या कर दी उसके बाद तो थोड़ा सा और चर्चा में जुन्ना बाबा के बाद जब संतोर सुकलागिस ने अत्या कर दी तब यह तो बिल्कुल अपराद जगत में डॉन बन गया सारे लोग इससे ड़ने लगे और इसके बाद इसके मन में राजनीत गुशी विकास के इतिहास से एक बार फिर वर्तमान में आते हैं यह आशंका है कि पुलिस पर हमले के बाद विकास उस दिर अपने घर के पीछे इनी खेतों से भागा होगा लेकिन अब यह पता चला है कि विकास भाग नहीं सकता है उसकी दूनू टांगों में रॉट लगी है जिसकी इसका मतलब विकास को किसी ने फरार करवाया उसने अपने भागने का इंतिजाम भी पहले ही कर लिया था देखे विकास दूबे इकलोता नहीं है जिसकी पैट पुलिस और राजनीती दोनों में हो और वो भी पूरी ठसक के साथ राजनीती में अपराद और अपराद में राजनीती ये वो कॉक्टेल है जिसका कोई तोड नहीं निकाल पाया है शिरुवात एक इंटर्न के तोर पर होती है सफर मार पिटाई दबंगई चोरी चकारी मर्डर से होते हुए ठेके पटे प्रॉपर्टी डीलिंग काला बाजारी रेट माफिया तक पहुँचता है इलाके में कायम किया खौफ ऐसा बदनाम करता है गुंडे को कि उसी इलाके का बड़ा नेता सबसे नजदीक उसके हो जाता है यानि नेता का पावर और गुंडे का खौफ और फिर कुछी सालों में अपराद की इंटर्नशिप से राजनीती का पर्मिनेंट इंप्लोई और सी इओ गुंडे को बना देती है झालों में अपराद का पर्मिने इंटर्नशिप और गुंडे का बना देता है